नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, इस video में मैं आपको बताऊंगा कि गन किस तरह से चलाई जाती है, उसकी setting कैसे की जाती है। तो ये मैंने एक गन ली है, तो इसमें सबसे पहले हम पानी भर लेते हैं, उसके बाद में आपको दिखाते हैं किस तरह से चलाई जाती है ये। तो ये पानी है। पॉलिश या पेंट करने के लिए हवा का प्रेशर कम से कम साठ या सत्तर पॉइंट होना चाहिए। और ये जो बोल्ट लगी है इसकी, ये इसका फवारा एडजस्ट करने के लिए होती है। जैसे कि आपको फवारा पतला मोटा करना है तो इससे होगा। अगर आप इसको आगे की तरफ करेंगे तो फवारा मोटा होगा, और अगर आप पीछे की तरफ करेंगे इसको तो फवारा पतला होगा। ये देख सकते हैं हम, जैसे आगे की तरफ हुआ है तो फवारा मोटा हो गया, और पीछे की तरफ करेंगे तो फवारा बिल्कुल सीधा जाएगा। और ये जो बोल्ट है ये हवा एडजस्ट करने के लिए होती है। अगर हवा का प्रेशर आपको कम ज़्यादा करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। और अगर आपकी गन धुआं फेंकती है, और अगर आपकी गन धुआं फेंकती है या किसी चीज़ पे मारते हैं तो उसमें रफ आ जाता है, उसमें दाने आते हैं। तो ये आगे जो होल होते हैं इनको अच्छी तरह से साफ़ कर लें। ये जब होल बंद हो जाते हैं तो धुआं फेंकने लगती है गन, इससे कि दरवाज़ा विंडो जो भी मारते हैं आप वो रफ हो जाता है, दाने पड़ जाते हैं उसमें। अब इसको चलाना किस तरह से वो मैं बताता हूँ आपको। जैसे कि आपका दरवाज़ा खड़ा है तो उसकी फव्वारे की setting इस तरह से करेंगे। ये बोल्ट लगभग सेंटर में कर देंगे बीच में, और इतना मोटा तक फव्वारा रखना है इसका। इतना मोटा अगर फव्वारा रखेंगे आप तो ये माल लटकेगा नहीं, प्रॉपर बैठ जाएगा। और पहले एक हाथ मारना है ऊपर नीचे, इसको लगभग एक फुट की दूरी पर रखना है आपको। एक हाथ ऊपर नीचे मारना है। इस तरह मार के तुरंत ही इसको दूसरे हाथ मारना है, दूसरे साइड में इस तरह से। ये फटाफट मारना है आपको, सूख ना पाए। और अगर आपका दरवाज़ा लेटा हुआ है तो आप जैसे मर्जी मार सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसमें। अगर आपका दरवाज़ा खड़ा है तो उसमें प्रॉब्लम आती है थोड़ी सी। और आप मुझे Khabri पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर भी पेंट और पॉलिश के हर प्रकार के ऑडियो आपको मिल जाएंगे। Thanks for watching.